हेलो दोस्तों, आज हम जानेंगे Mobile Se Laptop Me Photo Kaise Dale, वो भी बिना डाटा केबल के। यहाँ पे शायद आपके पास डाटा केबल नहीं होगा या कोई पेन ड्राइव नहीं होगा, जिसकी वजह से आप अपने मोबाइल के फ़ोटो लैपटॉप में नहीं डाल पा रहे हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगा एक ऐसा तरीका जिसमें आप अपने मोबाइल की कितनी भी फ़ोटो अपने लैपटॉप में ट्रांसफ़र कर सकते हैं, डाल सकते हैं। इसके लिए हम यूज़ करेंगे Bluetooth, क्योंकि लैपटॉप में भी Bluetooth होता है और मोबाइल में भी होता है। सबसे पहले आप जाइए अपने लैपटॉप की सेटिंग्स में। लैपटॉप की सेटिंग में जाइए, आपके पास विंडो 11 हो या 10 हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, विंडो उसमें Bluetooth होता है। इसे आप फुल स्क्रीन कर लीजिए फ़िलहाल। यहाँ पे आपको मिलेगा Bluetooth, इस पर क्लिक करें। इसे थोड़ा छोटा कर लीजिए और इस साइज़ का कर लीजिए ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। इस साइड मेरा मोबाइल दिखा रहा है, ये साइड मेरा लैपटॉप का स्क्रीन है। यहाँ पे आपको अपने Bluetooth को ओपन करना है, यानी चालू करना है। चालू कर लिया है हमने। चालू करने के बाद आपको जाना है अपने मोबाइल में। मोबाइल में Bluetooth ओपन करिए। तो यहाँ पे हम अपना Bluetooth ओपन करते हैं अपने मोबाइल में। सेटिंग में जाते हैं, Bluetooth में जाते हैं और इसे यहाँ से चालू कर लेते हैं। हमारे Bluetooth का नाम है यहाँ पे 5, यानी कि नंबर 5। तो यहाँ पे हमने देख लिया है। अब आपको यहाँ पे ऊपर प्लस के आइकन पे क्लिक करना है। यहाँ मिलेगा Bluetooth, इसे ओपन करना है। यहाँ पे आपका जो मोबाइल है वो दिखाई दे जाएगा। हमारा मोबाइल आ चुका है। इस पे क्लिक करिए, कनेक्ट करने को कहेगा और आपके मोबाइल में भी यहाँ पे पेयर या कनेक्ट करने को कहेगा। तो इस वाले ऑप्शन पे टच करिए, इसे टिक मार्क करिए और पेयर कर दीजिए। फिर अपने लैपटॉप में भी कनेक्ट करिए, थोड़ा सा वेट करिए और ये कनेक्ट हो जाएगा। नीचे की तरफ कनेक्टेड दिखा देगा या पेयर दिखा देगा। यहाँ पे आपको नीचे की तरफ आना है। यहाँ पे आपको मिलेगा इधर की तरफ मोर Bluetooth ऑप्शन और सेंड और रिसीव फाइल बाय Bluetooth. तो इसे देख लीजिए, आपको ये यहाँ पे नहीं मिलता है नीचे की तरफ, तो आपको ये यहाँ पे साइड में मिलेगा, यानी कि जहाँ पे मेरे मोबाइल की स्क्रीन है। तो इसे देखिए, अगर आपका ये इसी साइज़ का है तो आपको ये यहीं पर मिलेगा। इस पर क्लिक करिए, यहाँ पे आपको मिलेगा सेंड फाइल्स और रिसीव फाइल। रिसीव फाइल पे क्लिक करें। फिर आपको लेना है अपना मोबाइल और गैलरी में जाना है और उन फ़ोटोज़ को सिलेक्ट करना है जिन फ़ोटोज़ को आप सेंड करना चाहते हो। तो यहाँ पे हमने कुछ थंबनेल बनाए हैं अपने चैनल के लिए, यानी वीडियोस के लिए। तो हम इसे फ़ोटोज़ को सिलेक्ट कर लेते हैं। 4 फ़ोटोज़ लिए हैं हमने।
यहाँ पे आपको मिलेगा सेंड या शेयर, तो इसमें शेयर या सेंड करें Bluetooth के ज़रिए। तो ये रहा हमारा Bluetooth, हम इसे ओपन करते हैं, टच करते हैं हम इस पर। हमारे लैपटॉप का नाम आ चुका है desktop G Q V J Q I H. आपका अलग होगा तो इसे ओपन करें, टच करें इस पर। आपके लैपटॉप में फ़ाइल ट्रांसफ़र होने लग जाएगी। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, आपकी फ़ाइल जितनी ज़्यादा होंगी उतना ही टाइम लग सकता है। यहाँ पे हमारी फ़ाइल करीबन चार हैं, तो ये मुश्किल से एक मिनट के अंदर हो जाएगा। तो हम इसे थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। हमारी चारों फाइल यहाँ पे आ चुकी है। यहाँ पे आपको मिलेगा ब्राउज़, इस पर क्लिक करें। यहाँ पे मिलेगा डेस्कटॉप, इस पर क्लिक करें। ध्यान रखिएगा, ध्यान से देखिए, ये स्टेप ज़रूरी है। डेस्कटॉप पे क्लिक करना है, मेक न्यू फोल्डर पे क्लिक करिए। न्यू फोल्डर हमारे यहाँ बन चुका है, न्यू फोल्डर थ्री नाम से। इस पर सिलेक्ट करिए फोल्डर को, ध्यान रखिएगा ये स्टेप ज़रूरी है वरना फ़ोटो सेव नहीं होता है। फोल्डर हमने सेलेक्ट कर लिया है, ओके पे हम करते हैं। यहाँ पे फोल्डर हमारा सेलेक्ट हो गया है, फिनिश पे हम क्लिक करते हैं और हमारा फ़ोटो इसके अंदर सेव हो गया है। तो हम इसे ओपन करते हैं और हमारा चारों फ़ोटो इसके अंदर आ गई है। तो ऐसे आप इसको इस्तेमाल करें और लास्ट वाला स्टेप अगर आपको समझ में नहीं आता है तो दोबारा देखिएगा उसको।